हेलो एवरीवन, देखिए मेरे को एक प्रॉब्लम को फेस करना पड़ रहा था जब मैं जावा फाइल्स को एग्जीक्यूट कर रहा था। बेसिकली वो जावा फाइल्स जब किसी पैकेज के अंदर रिसाइड कर रही थी, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास में एक जावा फाइल है सम नाम से, ठीक है, जो कहाँ पे है, कॉम नाम से एक फोल्डर है, उसके अंदर एक और ऐप नाम से फोल्डर है और उसके अंदर मेरी ये जावा की सम क्लास रिसाइड कर रही है। तो जब मैं इसको एग्जीक्यूट करता था तो हमारे पास में एक एरर मैसेज आ रहा था कि dot lang class not found, Java dot lang dot class not found. Clear, इस टाइप से एरर मैसेज आ रहा था। तो उसी का सॉल्यूशन काफ़ी ढूंढने के बाद मेरे को मिला है, तो आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, तो वीडियो को देखिएगा। चलिए देखते कैसे इसको सोल्व करना है। यहाँ पे देखिए, इसके अंदर मैं ऐड नाम से कोई दूसरी क्लास है, उसका add method add A B, उसको मैं कॉल करा रहा हूँ रिजल्ट के लिए, ध्यान रखना वो भी इसी बेस पैकेज के अंदर है, कॉम डॉट ऐप पैकेज के अंदर है। चलिए देखिएगा आप कैसे करना आप लोगों को। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने उस फोल्डर में आ जाइए जहां पे आपने कॉम नाम से फोल्डर बना रखा है। क्लियर, एक बार मैं आपको दिखा देता हूं कि कॉम नाम से मेरा ये फोल्डर है, आप पैकेज कहो चाहें, उस पैकेज के अंदर कॉम नाम से फोल्डर था, उसके अंदर ऐप नाम से फोल्डर है और उसके अंदर ये मेरी दोनों जावा की क्लासेस रिसाइड कर रही हैं, सम और ए बी। क्लियर, ये आप एक्सटेंशन यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आपको खोल के देखेंगे तो वो जो दिखाया था अभी वो ही है, कोई गलत इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो अब देखिए कैसे इनको कंपाइल करना है और कैसे एग्जीक्यूट करना है, क्योंकि यहाँ पे तो आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा दोनों के अंदर, ऐप के अंदर भी यहाँ पे आपको देखिए पैकेज आपको दिखाई दे रहा है, पैकेज, क्लियर, और ऐसे ही ऐड नाम से जो फाइल है वो भी उसी पैकेज के अंदर लाई कर रही है, रिसाइड कर रही है। क्लियर, अब इनको कैसे कंपाइल और एग्जीक्यूट करना है वो तरीका देखिए फटाफट से। सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने उस बेसिक फोल्डर के अंदर जिसके अंदर हमने ये पूरा जो अपना कोड लिखा हुआ है। कहाँ से, जैसे न्यू फोल्डर है, न्यू फोल्डर को तो न्यू फोल्डर के अंदर कॉम नाम से फोल्डर, ठीक है, तो आप वापस बैक यहाँ पे अपना आ जाइए, ठीक है, जहाँ पे कॉम नाम से फोल्डर आपने बनाया हुआ है यहाँ पे आ जाइए। और उसके बाद में यहाँ पे ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है ठीक है, एड्रेस बार वाला आप कह दीजिए चाहे इसको, इस एड्रेस बार वाले में पीछे इसको क्लियर कर दीजिए, कहने का मतलब ये है, और cmd टाइप करिए। cmd टाइप करने के बाद एंटर टाइप करें तो आपके पास में cmd command window आपके पास में ओपन हो जाएगी। क्लियर। उसको ओपन करने के बाद में आपको टाइप करना है कंपाइल करने के लिए, यानी कि वो जो सम नाम से जावा की क्लास है और ऐड नाम से जावा की क्लास है, उनको कंपाइल करने के लिए आपको टाइप करना है सबसे पहले जावा सी, जावा सी और स्पेस दीजिए। उसके बाद में पहले आपको कॉम नाम जो फोल्डर है पैकेज के अंदर पहला फोल्डर है कॉम, उसको टाइप कीजिए। उसके बाद में बैकवर्ड स्लैश आपको लगाना, ध्यान रखिएगा ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। फिर उसके बाद में अगला फोल्डर का नाम क्या था, ऐप, और फिर आपको स्लैश बैकवर्ड स्लैश, और फिर आपको फुल्ली क्वालिफाइड नेम आपको टाइप कर देना है अपनी क्लास का। अब सम हमारी क्लास का नाम था डॉट जावा, ऐसे आपको पूरा नाम टाइप करना सम डॉट जावा, जो भी क्लास हो अपने अकॉर्डिंग उसको आप टाइप कीजिएगा यहाँ पे और एंटर कर दीजिए। अगर कोई एरर नहीं हुआ तो ये सक्सेसफुली कंपाइल हो जाएगा। वेट करते हैं एक दो सेकंड, देखिए कोई एरर नहीं मिला, इसका मतलब ये सक्सेसफुली कंपाइल हो चुकी है। अब अगर मैं आपको दिखा दूं, देखिए कमांड Window को आपको कुछ टच नहीं करना है, अभी छेड़ना नहीं है इसको, आपको दोबारा से ओपन नहीं करना आपको कहीं पे भी, ध्यान रखना, ठीक है। ओपन करना है तो आपको केवल यहीं से इसकी बैक से ही ओपन करना है। अब देख मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे कंपाइल हो गया है, तो क्या आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। जैसे ही अगर ये कंपाइल हो गई होंगी तो आपको देखो अभी इसके अंदर दिखाई दे रहा है, ये दो आपको क्लास फाइल आपको दिखाई दे रही है। कंपाइल होते ही ऐड नाम से एक क्लास फाइल और एक सम नाम से क्लास फाइल आपकी बन गई है उसी फोल्डर के अंदर, ऐप वाले फोल्डर के अंदर। अब कंपाइल होने के बाद में नेक्स्ट क्या है, एग्जीक्यूट करना है और रिजल्ट देखना है इस कमांड Window के अंदर। तो चलिए देखिए एग्जीक्यूट करने की कमांड देखिएगा, आपको सबसे पहले टाइप करना है जावा, उसके बाद में स्पेस, उसके बाद में आपको कैसे टाइप करना है एग्जीक्यूशन के लिए। देखिए डिफरेंस आप नोट कीजिएगा, कॉम फोल्डर का नेम पहले, डॉट ऐप डॉट सम। देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ, जैसे हमारे पास में ये फाइल थी हमारी, ठीक है, ये जावा की फाइल थी। सबसे पहले देखो कॉम, फिर डॉट लगाया, ऐप, नेक्स्ट फोल्डर का नाम एग्जीक्यूट करने के लिए, और ऐप के बाद में डॉट सम उस क्लास का नाम। इतना आपको टाइप करना है और एंटर कर देना है। क्लियर। इतना टाइप करने के बाद में आप एंटर कर दीजिए। अगर सब कुछ सही हुआ तो आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे ही रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर।
सम और एंटर कर दीजिए। देखिए मैंने थोड़ा सा बना के लिखा हुआ था यहाँ पे, inside of main method of sum class. जैसे ही ये प्रोग्राम हमारा एग्जीक्यूट होना शुरू होगा तो फिर उसके बाद में क्या है, calling add A B method of add class, add class के ऐड ए बी मेथड को कॉल कर रहा है, कहाँ से, from com dot app package से। तो देखिए उसके अंदर क्या है, sum of A and B is C equal to twenty five. तो ये मैं आपको लो यहाँ दिखा देता हूँ मैं, यहाँ आप देख सकते हैं, ठीक है। दूसरी वाली फाइल और मैं खोल के दिखा देता हूँ आपको, ये ऐड वाली फाइल, ठीक है। यहाँ देखिए ये सी वेरिएबल में मैंने रिजल्ट को स्टोर कराया था और उसको मैंने प्रिंट करा दिया, प्रिंट कमांड मैंने यहाँ पे टाइप कर रखी थी यहाँ पे। और एग्जीक्यूट होने के बाद जैसे ही ये वाला कोड मेरा एग्जीक्यूट हो जाएगा, कॉलिंग हो जाएगी ऐड ए बी मेथड की हेल्प से, तो मैंने एक छोटा सा मैसेज छोड़ दिया, प्रोग्राम एग्जीक्यूटेड सक्सेसफुली, थैंक्स। और आप सभी का भी ये वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। अगर कोई किसी को प्रॉब्लम हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you very much.